ये राधा स्वामी सर्थसंग ने अपना पूरा यहां पे स्पेस दिया है जहां पे कोविड का आइसोलेशन सेंटर बनाया जा रहा है और यहां पे लगबग 10,000 बेड्ज बनाई जा सकते हैं जो पेशेंट्स माइल्ड है एसिंटोमेटिक हैं जिनको नहीं है अभी उनका एक तो घर में इलाज हो सकता है डेली बेसेश पे जो इस तरह के लोग घर में जिनको हम कहते हैं कि आप घर में रही और घर में आपका हम देखवाल करेंगे उनको फोन जाते हैं दिल्ली सरकार से लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनके घर में विवस्था नहीं होती, आइसोलेशन करने की अलग से कमरा नहीं है, कई गरीब लोग हैं, जुग्यों में रहते हैं, टॉइलेट्स नहीं हैं, तो ऐसे लोगों को फिर आइसोलेशन करने के लिए हमें विवस्था करनी प के विवस्था की जाएगी एंबुलेंस के विवस्था की जाएगी और हम उम्मीद करते हैं कि जुलाई के पहले हफ़ते के पहले-पहले यह बनके तयार हो जाएगा तो जैसे हमने कहा था कि तीस जून तक दिल्ली में पंद्रा हजार बेड्स की जुरूर पड़ेगी तो उसी दिशा के अंदर यह कदम उठाया जा रहे हैं जब पूरी डिल्ली के अंदर बहुत बड़े स्तर पे बेड्स की विवस्था अभी चास्तिती है अगर 31 जुलाई के साथ देख रहे हैं तो बेड्स बाग काफी जैसे होटेल्स के अंदर हम केस जीत गए थे कुछ होटेल वाले स्टे कोर्ट में जाकर उन्होंने लेकिन कोर्ट से हम लोग जीत गए अब होटेल्स में बहुत बड़े स्तर के उपर मुझे लगता है 3,5-3,000 बेड्स होटेल्स के अंदर व्यवस्था की जा रही है, banquet halls के अंदर विवस्था की जा रही है, तो दिक्कत नहीं होनी चाहिए, एक ही थोड़ी सी मुझे मेरे दिमाग में वो है कि आने वाले समय में हो सकता है, ICU beds काफी जादा ज़रूर पड़े, उसकी भी अब हम विवस्था कर रहे हैं कि ICU beds कौन कौन से hospitals में हमें ब अगर कोई सीरियस होजाता है, तो उसको फॉस्पिटल में शिफ्ट करना पड़ेगा, अगर वो स्टेवल होता है, तो इसको होटल में है, तो एक तरह से दोनों के बीच में एक रिल रहे हैं तो यहां पर हो सकता है कुछ ऐसा इसा इंतिजाम करना है, तो फिर उनको यहां वही मैं भी बात कर रहा था, तीन-चार होस्पिटल के साथ अटेच करना पड़ेगा, कि अगर कोई सीरियस होजाता है तो इसे तुरंथ होस्पिटल से जाए है, तो इसे तो इसे बचाया जा सकता है, तो उन्होंने बाकि दोनों राज्यों के जो आसपास के डियम्स थे औ और वो उनको सबको बुलाया हुआ था, तो एक तरह से उसको पूरे को एक कोरोना के लिए एक यूनिट मानने का हुआ झाल